हेलो दोस्तों, तो आज मैं हाल ही में रिलीज़ हुई Wonder woman 1984 का explanation करने वाला हूँ। बात करें इसकी आईएमडीबी की, तो जब मैं ये रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ तब तक इसको 5.6 की रेटिंग मिला हुआ है। अगर आप स्पॉइलर फ्री रिव्यू देखना चाहते हो तो स्क्रीन पे दिए हुए टाइमिंग पे सीधा आप स्किप कर सकते हो। तो चलते हैं explanation की तरफ। कहानी की शुरुआत एक कंपटीशन से होता है। छोटी डायना भी इस कंपटीशन का हिस्सा होती है। डायना इस रेस में जीतने के लिए एक शॉर्टकट लेती है, इसीलिए आगे जाके उसको विजेता घोषित नहीं किया जाता है। मूवी में पहली बार ऑस्ट्रेलिया का जिक्र होता है, जो अपने निष्ठा, साहस और बल के तहत अमेज़न को दुश्मन से बचाई थी। कहानी अभी शिफ्ट होता है 1984 की तरफ। यहाँ पे डायना की मुलाकात डॉक्टर बारबरा से होती है, जो कि एक जेमोलॉजिस्ट थी। वो दोनों एक म्यूजियम में कार्यरत होती है। बारबरा काइंड ऑफ इंट्रोवर्ट थी, यानी लोगों से ठीक से घुल मिल नहीं पाती थी, और हम देखते हैं कि ऑफिस में उसे सब लोग इग्नोर करते थे। लेकिन डायना के साथ उसकी अच्छी दोस्ती हो जाती है और बारबरा को एफबीआई के तरफ से कुछ पंद्रह स्टोन दिए गए थे उनके बारे में पता करने के लिए, और उनमें से एक था ये ड्रीम स्टोन। इस स्टोन के नीचे लैटिन में कुछ लिखा हुआ होता है, जो मांगोगे वो मिल जाएगा। तो मजाक मजाक में एक बंदा इस पत्थर को छू के कॉफी मांग लेता है और तुरंत एक आदमी उसके लिए कॉफी लेकर वहां पर हाजिर हो गया था। तो यहाँ पे सब इसको एक मजाक और इत्तेफाक की तरह समझ रहे थे। इस स्टोन को छू के डायना अपने मरे हुए बॉयफ्रेंड स्टीव के बारे में सोचती है। फिर डायना और बारबरा साथ में कुछ वक्त बिताते हैं। बारबरा डायना की पर्सनालिटी से काफ़ी इम्प्रेस थी, इसीलिए वो रात को ऐसे ही ड्रीम स्टोन को पकड़ के डायना की तरह होने के लिए मांगती है। नेक्स्ट डे अचानक से बारबरा का ड्रेसिंग सेंस चेंज हो जाता है और जो लोग उसे ऑफिस में इग्नोर करके चले जाते थे वो भी सामने से आकर के उसके साथ बात करते हैं। कुछ देर बाद उसकी मुलाकात मैक्सवेल लॉर्ड से होता है। ये बंदा इस म्यूजियम को एक बड़ा डोनेशन देने के बहाने से अंदर आया था और बारबरा और मैक्सवेल की अच्छी खासी दोस्ती हो जाती है और बारबरा काइंड ऑफ मैक्सवेल के टुवर्ड्स अट्रैक्ट थी। यहाँ पे मैक्सवेल ड्रीम स्टोन को देख के अजीब सी स्माइल दे के वहाँ से चला जाता है। फिर वो अपने ऑफिस जाता है, वहाँ अपने बेटे एलिस्टर से मिलता है। वहाँ पे एक बिजनेसमैन भी आया था जो कि मैक्सवेल को कभी ब्लैक गोल्ड कंपनी में पैसे लगाने के लिए कुछ शेयर खरीदने के लिए पैसा दिया था। तो वो अपना पैसा मांगता है, लेकिन मैक्सवेल उसे दे नहीं पाता, इसीलिए वो बिजनेसमैन उसके ऊपर चिल्ला के वहाँ से चला जाता है। अगले दिन मैक्सवेल की तरफ से एक पार्टी था, इसीलिए पार्टी में बारबरा भी आई थी। तो कुछ देर बाद मैक्सवेल और बारबरा इंटीमेट होते हैं और उसी टाइम मैक्सवेल वो पत्थर ले लेता है। पार्टी में एक आदमी डायना का पीछा कर रहा था। वो आदमी उसे एक लाइन बोलता है जो कि डायना का बॉयफ्रेंड यानी स्टीव ने उसे कई बार बोला था। जो लोग पहला पार्ट देख चुके होंगे वो लोग इस रेफरेंस को आराम से समझ पाएंगे।
तो ये लाइन सुन के डायना को उस आदमी में स्टीव दिखने लगता है। दरअसल जब डायना वो पत्थर छू के स्टीव को याद किया था तब से स्टीव की आत्मा इस बंदे के शरीर में आ गया है। यहाँ मैक्सवेल वो पत्थर लेके कमरे में जाता है और वो विश करता है कि वो खुद जीता जागता पत्थर बन जाए, यानी उस पत्थर के अंदर जो भी शक्ति है वो उसके अंदर आ जाए। और ऐसा होता भी है। नेक्स्ट डे वो उसी बिजनेसमैन जो उसके ऑफिस में आया था उस बिजनेसमैन के पास जाता है और उसकी कंपनी का सारा शेयर उससे खरीद लेता है। डायना और स्टीव साथ में थोड़ा वक्त बिताते हैं। डायना को यहाँ पे यकीन हो गया था कि वो पत्थर की वजह से ही स्टीव वापस आया है, इसीलिए वो दोनों वापस बारबरा से मिलने जाते हैं और बारबरा से उनको ये पता चलता है कि मैक्सवेल स्टोन ले गया है। फिर वो लोग मैक्सवेल के ऑफिस जाते हैं और वहाँ पे डायना को स्टोन के नीचे वाला हिस्सा वो स्टैंड मिलता है। उस पे कुछ ऐसा लिखा हुआ होता है कि ये देख के डायना बहुत घबरा जाती है और वो बोलते हैं कि बहुत से देवता हैं जिन्होंने बहुत से अलौकिक वस्तुएं बनाया है, क्योंकि अगर आम आदमी के पास आ जाए तो तबाही मच सकता है। फिर वो बारबरा को कॉल लगाती है और वो बोलती है कि वो स्टोन पहली बार एफबीआई वालों को कहाँ से मिला ये पता करने के लिए उसे कहती है। मैक्सवेल के ऑफिस से उन्हें ये पता चलता है कि वो कब से ड्रीम स्टोन की तलाश में लगा हुआ है और उनको एक लीड मिलता है, इसीलिए वो लोग कायरो जाने का फैसला करते हैं। सीन शिफ्ट होके अभी कायरो के सुल्तान और मैक्सवेल को दिखाता है। मैक्सवेल उनसे उनकी इच्छा के बदले वहाँ का तेल लेने के लिए डील लेके गया था, लेकिन सुल्तान पहले से ही तेल सऊदियों को बेच चुका था, इसीलिए मैक्सवेल गुस्से गुस्से में उनकी सिक्योरिटी टीम लेके वहां से चला जाता है। और रास्ते में डायना उसे देख लेती है और यहाँ पे कमाल का एक्शन सीन था, ये आपको देख के ही मजा आएगा। लेकिन डायना को एक दो गोली यहाँ पे लग जाती है। फिर बारबरा से डायना को उस पत्थर के बारे में एक लीड मिलता है, तो वो लोग बाबाजीत नाम के इंसान के पास जाते हैं। ये आदमी एक बुक लेके उनके पास आता है जो कि उनके पूर्वजों ने लिखा था। इस बुक में लिखा था ये पत्थर डिकाला फ्रेया एरो नाम के देवता ने बनाया है, जो कि गॉड ऑफ लाइस के नाम से जाने जाते हैं। इस पत्थर के माध्यम से आप जो मांगोगे वो मिल तो जाएगा, लेकिन आप अपने सबसे कीमती चीज खो दोगे, जैसे कि डायना के लिए उसकी शक्तियाँ। वो धीरे धीरे अपनी शक्तियाँ खो रही। देखा जाए तो ये एक तरह का श्राप है। इस श्राप को दो तरीके से तोड़ा जा सकता है। पहला तो उस पत्थर को तोड़ दो, जो अभी मुमकिन नहीं है, क्योंकि मैक्सवेल खुद वो पत्थर बन चुका है, यानी उसको मारना पड़ेगा। वो कर्स टूटने के लिए उसको मारना पड़ेगा। और दूसरा तरीका ये है, जो विश मांगे हो उसको वापस लेना पड़ेगा। वो आदमी बोलता है कि जो भी सभ्यता अभी तक खत्म हुआ है उन लोगों ने दोनों ही चीज़ नहीं कर पाए, इसीलिए धीरे धीरे वो लोग श्रापित होने लगे और मारे गए। फिर हम देखते हैं मैक्सवेल को, जो कि अलग अलग कंट्री के पावरफुल नेता और बिजनेसमैन का विश पूरा कर रहा था और उसके बदले उनसे पैसा और पावर ले रहा था। लेकिन वो देखता है कि उसकी तबीयत धीरे धीरे खराब हो रहा है। फिर वो यूएस प्रेसिडेंट के पास जाता है और उनसे एक विश पूरी करने के लिए बोलता है। प्रेसिडेंट विश करता है कि उनका मिसाइल और आर्म फोर्स रसिया से ज़्यादा हो जाए और रसिया के बाहर बॉर्डर में उन लोगों का मिसाइल्स हो, यानी यूएसए का मिसाइल्स हो। तो ये विश तो पूरा हो जाता है, लेकिन मैक्सवेल एक ट्रिक करके उनसे उनकी पोजीशन और पावर विश के माध्यम से ले लेता है। और प्रेसिडेंट के पास एक ब्रॉडकास्टिंग सिस्टम था जिसके माध्यम से दुनिया के जितने भी टीवी, लैपटॉप, पीसी वगैरह है उनमें एक साथ ब्रॉडकास्ट किया जा सकता था। सॉरी, लैपटॉप तो उस ज़माने में नहीं था, मतलब जो भी डिजिटल डिवाइस था उस ज़माने में उस पर साइमल्टेनियसली ब्रॉडकास्ट किया जा सकता था। ये बात सुन के मैक्सवेल प्रेसिडेंट की सिक्योरिटी टीम लेके वहाँ से जाता है, लेकिन रास्ते में स्टीव और डायना वहाँ पे आ जाता है उसे रोकने के लिए, लेकिन बारबरा भी वहाँ पे आ जाती है। फिर डायना और बारबरा का बहुत अच्छा फाइट होता है वहाँ पे, क्योंकि डायना का पावर धीरे धीरे कम हो रहा था इसकी वजह से वो वहाँ पे हार जाती है। बारबरा और मैक्सवेल वहाँ से निकल जाते हैं ब्रॉडकास्टिंग सेंटर की तरफ। अभी पूरी तरह से वार की सिचुएशन आ गया था, क्योंकि रसिया के बॉर्डर के चारों तरफ मिसाइल्स बिछ गया था, इसीलिए रसिया सोचता है कि यूएसए जंग का ऐलान कर रहा है। वैसे भी नाइनटीन एटीज़ के टाइम में यूएसए और रसिया के बीच कोल्ड वार चल रहा था, इसीलिए रसिया सोचता है कि यूएसए वार करने वाला है। तो रसिया भी अपना मिसाइल्स वगैरह रेडी करता है। अभी डायना को या तो मैक्सवेल को मारना था या फिर अपने विश को वापस लेना था, इसीलिए वो स्टीव को गुड बाय करके अपनी विश वापस लेती है और उसकी शक्तियां भी धीरे धीरे वापस आ रही थी। वो फिर अपने घर में रखे हुए ऑस्ट्रेलिया का कवच पहनने के लिए जाती है। सीन शिफ्ट होके अभी मैक्सवेल को दिखाता है। वो ब्रॉडकास्टिंग चैनल में सबको विश करने के लिए बोलता है और बदले में सब लोगों का स्ट्रेंथ और उन लोगों का एज, आयु, उन लोगों का एज ले लेता है, जैसे कि वो खुद अमर हो जाए। और बारबरा को सब लोगों का फ्रस्ट्रेशन, एंगर और मतलब गुस्सा, नफरत, मतलब सब नेगेटिव एनर्जी जो होता है, नेगेटिव शक्तियाँ उसको दे देता है। ये सब मैक्सवेल मन में बोल रहा था, इसीलिए सब लोग जो जो भी विश करते हैं उन लोगों का विश तो पूरा हो जाता है, लेकिन उनका स्ट्रेंथ, एज ये सब मैक्सवेल के पास जाता है और उनका एंगर और फ्रस्ट्रेशन ये सब बारबरा की तरफ जाता है। फिर डायना उसी ब्रॉडकास्ट सेंटर पे आ जाती है। बारबरा अभी चीता बन गई थी। ये एक कॉमिक बुक का कैरेक्टर है और उन दोनों में अच्छा खासा फाइट होता है। फिर डायना बारबरा को कैसे भी करके बेहोश कर देती है और मैक्सवेल को रोकने जाती है। वो अपना लैसो ऑफ ट्रूथ और उसकी रस्सी की मदद से मैक्सवेल को कमांड देती है और सारी दुनिया वालों को रिक्वेस्ट करती है कि उन लोग वो लोग अपना अपना विश वापस ले ले। अचानक से मैक्सवेल को अपना गलतियों का एहसास होता है और उसको चारों तरफ अपना बेटा ही दिखाई दे रहा था। फिर वो अपना विश वापस ले लेता है। सब धीरे धीरे करके सब लोग धीरे धीरे करके अपने अपने विश भी वापस ले लेते हैं। इसलिए अभी यूएस प्रेसिडेंट के विश भी चला गया था। साथ ही साथ यूएस रशिया के बॉर्डर में जो यूएसए का मिसाइल्स था वो भी गायब हो चुका था और वार भी होने से बच जाता है। फिर हमें एक छोटा सा पोस्ट क्रेडिट सीन दिखाया जाता है जिसमें ऑस्ट्रेलिया का छोटा सा एक कैमियो देखने मिलता है और यहाँ पे मूवी खत्म हो जाता है। बात करें इसकी स्पॉइलर फ्री रिव्यू का तो मूवी आपके लिए वन टाइम वॉच हो सकता है और इसमें काफ़ी कमाल के एक्शन सीन्स थे, तो स्टोरी लाइन थोड़ा और बेहतर हो सकता था, यानी मतलब बीच में स्टोरी थोड़ा स्लो हो जाता है, लेकिन अंत होते होते आ, मुझे स्टोरी अच्छा लगा। लेकिन मैक्सवेल को जो सडन रियलाइजेशन हुआ वो थोड़ा अजीब था। अगर मेरा explanation आप सबको पसंद आया तो प्लीज़ लाइक करके जाना और ऐसे ही बहुत सारे वीडियोस अवेलेबल है मेरे चैनल पे, उसको चेकआउट कर सकते हो और आगे बहुत सारे वीडियोस आने वाले हैं, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.